नमस्कार साथियों, law order and civil rights YouTube channel में आपका स्वागत है। यह चैनल गांव और गरीब छात्रों को समर्पित चैनल है। केंद्र सरकार ने नीति आयोग की सलाह पर गौर किया तो आप IAS, ips बनने या विदेश में राजदूत बनने का सपना देख रहे हैं तो आपके सपनों पर पानी फिरने वाला है, यानी कि हजारों युवाओं का दिल टूट सकता है। यदि आप सोच रहे हैं कि IAS बनना है, थोड़ा सा उम्र ज़्यादा हो गया है या अभी मेरा उम्र नहीं हुआ है, तो एक बात यहाँ पर इस समाचार को गौर कर लीजिए, आपके लिए ये सबसे बेहतर है, बेहतर बेहतर समाचार है। यानी कि 27 साल हो सकती है सिविल सेवा परीक्षा के लिए अधिकतम आयु। अभी वर्तमान समय में जो सिविल सेवा परीक्षा में आवेदन करने की जो उम्र है वो 30 साल थी। अधिकतम आवेदकों के लिए अधिकतम 30 साल की आयु सीमा रखी गई थी। नीति आयोग ने सरकार को वर्तमान में मौजूद 30 साल की आयु सीमा बदलने की सलाह दी है। पता नहीं क्यों सलाह दी है, उनको क्या प्रॉब्लम है। 27 साल और तीन साल 30 साल में अंतर क्या है? यदि 27 साल है तो उसका आधार बिंदु क्या है, और 30 साल रखा गया था तो उसका आधार बिंदु क्या खराबी था। ये नीति आयोग के विश्लेषण को आधार या उसका विश्लेषण क्या था उसको पढ़ना चाहिए आदमी को जो है। केंद्र सरकार ने नीति आयोग की सलाह पर गौर किया तो जिलाधिकारी, पुलिस अधीक्षक बनने या विदेश में राजदूत बनने का सपना देखने वाले हजारों युवाओं का दिल टूट सकता है। नीति आयोग ने सरकार को सिविल सेवा परीक्षा में बैठने के लिए 27 साल की आयु सीमा निर्धारित करने की सलाह दी है। वर्तमान में सामान्य श्रेणी के आवेदकों आवेदकों के लिए अधिकतम 30 साल का आयु सीमा निर्धारित है, लेकिन आयोग चाहता है कि 2022 और 23 तक इसे कई चरणों में घटाकर 27 साल कर दिया जाए। सरकार के थिंक टैंक की भूमिका निभाने वाले आयोग ने, यह भी एक जनरल स्टडी है, याद रखिएगा, सरकार के थिंक टैंक की भूमिका कौन निभाता है तो नीति आयोग। तो यहाँ पर आयोग ने यह सलाह बुधवार को जारी की गई। नए भारत की रणनीति 75 दस्तावेज में सरकार को दी है। नए भारत की रणनीति भी नीति आयोग की सिफारिश है। यहाँ पर साथ ही नीति आयोग ने यह भी प्रस्ताव रखा है कि केंद्र और राज्यों के स्तर पर सिविल सेवाओं के दायरे में मौजूद 60 में से ज़्यादा अलग-अलग नौकरियों के लिए एक ही इंटीग्रेटिंग परीक्षा का आयोजन किया जाए।
दायरे में मौजूद साठ से साठ से भी ज़्यादा अलग अलग नौकरियों के लिए एक ही इंटीग्रेटेड परीक्षा का आयोजन किया जाए। दस्तावेज में कहा गया है कि इंटीग्रेटेड परीक्षा में परीक्षा से चुने गए युवाओं को एक केंद्रीय प्रतिभा समूह बनाकर उसमें रखा जाए, जहां से उनकी क्षमता और नौकरी की मांग के हिसाब से योग्यता का चयन कर उन्हें विभिन्न जगह पर नियुक्ति दी जाए। दस्तावेज में स्वायत्त संस्थानों के कर्मचारियों की सर्विस कंडीशन को भी विनियमित और सुसंगत बनाने की सलाह दी गई है। ध्यान रखिएगा, आप सोच रहे होंगे कि जो UPSC के माध्यम से आप ias या ips या IFS बनते हैं और राज्य public service commission, state public service commission के माध्यम से आप डिप्टी कलेक्टर डीएसपी बनते हैं, यदि नीति आयोग की ये सिफारिश लागू हो गई तो केवल UPSC के लिए लागू नहीं होगा, क्योंकि UPSC के नियम को मानने के लिए स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन बाध्य है। ध्यान रखिएगा, यदि ये 27 साल हो जाएगा आयु सीमा, यानी कि तीस तीन साल कम हो जाएगा, तो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में भी यही सीन दिखाई देगा, यानी कि वहां पर भी 27 साल रखा जा सकता है। ये बात आप स्पष्ट रूप से समझ लीजिएगा। नीति आयोग जो जो कि सरकार के थिंक टैंक की भूमिका निभाता है और उनकी सिफारिश कुल मिला के कहें कि ये अंतिम होता है, अंतिम माना जाता है। चूँकि नीति आयोग में खुद स्वयं प्रधानमंत्री इसकी अध्यक्षता करते हैं, फिर उसके बाद में नीति आयोग के उपाध्यक्ष होते हैं जो जाने माने व्यक्ति होते हैं, उसके बाद में स्टेट के सभी मुख्यमंत्री इसके सदस्य होते हैं, फिर उसके वित्त मंत्री जो है उसकी बड़ी भूमिका होती है। चूँकि नीति आयोग की स्थापना जो है योजना आयोग को हटा कर किया गया है, योजना आयोग की सिफारिश के आधार पर बजट में जो आपका जो है योजनात्तर मद का जो है व्यवस्था किया जाता था, पॉलिसी निर्माण किया जाता था, तो अब नीति आयोग इस कार्य को करने जा रही है और वो सरकार को अपनी सिफारिश करती है, जिसके कारण से सरकार अपनी जो व्यवस्था जो है नीति आयोग के आधार पर वो करने कर, करती है। तो ये संभव है कि आपको याद होना चाहिए कि कब तक 2022-23 में, दो अभी नहीं, 2022-23 में जो अब एज की जो आयु सीमा रखी गई है IAS IPS बनने की, वो 27 साल रख दी गई है। तो ऐसी स्थिति में स्थिति बहुत ख़राब हो सकता है। अभी आपके लिए मौका है कि आप जो है अच्छे से पढ़ाई करके IAS IPS में सेलेक्ट हो जाइए और इससे एक आपका जो है, जो कह रहा है, जिनका तीन साल पहले, यानी कि अभी अभी आपको मौका है, जब 2022-23 में आ जाएंगे तब तक आपका 27 साल हो गया रहेगा। यदि आपका जो है 24-25 साल अभी वर्तमान समय में चल रहा है, तीन चार साल बाद जो है ये आपका हो जाएगा 27 साल। तो ऐसी स्थिति से निपटने के लिए एक आधार तत्व है कि आप अभी से तैयारी करना चालू कर दीजिए। सिविल सेवा मुख्य परीक्षा का परिणाम भी घोषित हो चुका है। ये 2018 के परिणाम घोषित कर दिए हैं। इसके अंतर्गत जो है अब इंटरव्यू सीधा होगा। अभ्यर्थी अब व्यक्तिगत परीक्षण यानी कि पर्सनालिटी टेस्ट में शामिल होंगे। UPSC से जारी बयान में कहा गया है कि व्यक्तिगत परीक्षण के वक्त अभ्यर्थियों को शैक्षणिक योग्यता, उम्र आदि संबंधी वास्तविक प्रमाण पत्र पेश करने होंगे और व्यक्तिगत परीक्षण जो उनके UPSC के ऑफिस है वहाँ पर मैं अगले साल चार फरवरी से शुरू होगा। अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा का परिणाम UPSC के वेबसाइट से आप देख सकते हैं। इस तरह का समाचार है। आपको यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये सूचना सभी को देना चाहिए ताकि वो लगन के साथ में इस बार के 2019 के UPSC एग्ज़ाम क्लियर करे और 2022-23 का इंतज़ार करने के बजाय अभी से वो IAS IPS के रूप में सेलेक्ट हो जाए और एक बेहतर परिणाम समाज को दें, माता पिता के आशीर्वाद लें और अभी से मेहनत करना प्रारंभ कर दें। एक सूचना आपको बता रहे हैं कि जो गांव और गरीब छात्र हैं और वो IAS IPS या स्टेट लेवल के पीएससी ssc के तैयारी करना चाहते हैं तो हम तेईस तेईस दिसंबर 2018 से रात्रि आठ बजे हम live class, YouTube live class हम लेंगे, जिसमें आप लोग जो है शामिल हो सकते हैं और हम टोटल सारे सब्जेक्ट को जो है बहुत ही अच्छे ढंग से विश्लेषण करेंगे। जिस तरह से हमने UGC NET की परीक्षा के लिए, दिसंबर की परीक्षा के लिए हमने तैयारी करवाया था और जो भी बच्चे हमारे हमारे वीडियो को देखे हैं या लाइव क्लास में अटेंड किए हैं उनको ज़रूर फ़ायदा हुआ है। तो वैसे ही IAS ऑफिसर, IPS ऑफिसर बनाने का दायित्व भी एक प्रोफेसर का है, एक हमारा एक उद्देश्य है। तो इसलिए आप लोग जो है हमारे यूट्यूब चैनल के साथ में जुड़ सकते हैं और लाइव क्लास भी अटेंड कर सकते हैं। Thank you.